नमस्कार मैं अड़ोकेट नरेश कुदाल आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल विधान का ज्यान पर दोस्तों इंटरनेट की क्या इंपोर्टेंस है ये किसी को बताना नहीं पड़ता आज कर लोकडाउन की कंडिशन में तो ये और भी जादा नैसेसरी हो गया है मैं मुवीज या सोशल मीडिया देखने की बात नहीं कर रहा हूँ हलांकि ये भी इंटरनेट का यूज है लेकिन डिजिटल इंडिया मिशन के बाद गौवर्मेंट की हर स्कीम ऑनलाइन होने लगी है और गौवर्मेंट के काफी सारे ओफिसेज ऑनलाइन काम करने लगे है आपका बैंक आपको इंटरनेट के जरीए मोबाइल पर ही मिल जाता है और ना जाने कितने ही ऐसे काम हम डे टो डे लाइफ में करने लगे हैं जिनके लिए internet की जरुरत होती है लेकिन आपको ये भी जानना चाहिए कि हमारा देश ऐसे गिने सुने countries में से है जहां पर internet के use पर generally किसी टाइब की पाबंदी नहीं है वरना काफी सारे countries ऐसे भी हैं जहां public के लिए internet की facility allowed नहीं है और काफी countries में internet को control किया हुआ है कि आप internet भी सरकारी guideline और restriction के साथ ही use कर सकते हैं ऐसे में एक सवाल उठता है कि अगर internet इतना important हो गया तो क्या ये हमारा मूल अधिकार है आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं आगे बढ़ने के पहले आपसे request जरूर करूँगा कि ऐसे ही interesting videos regular देखने के लिए इंटरनेट के अधिकार को मूल भूत अधिकार यानि की fundamental right के रूप में मनेता देनी चाहिए हालांकि ये को international कानून नहीं था बलकि एक सिफारिस थी लेकिन इतनी मजबूत international body की सिफारिस के भी अपने माइने होते हैं इंडिया में हालांकि हमारी संसद ने ऐसा कोई इसपस्ट कानून तो नहीं बनाया लेकिन वर्स 2018 में internet के यूज से related एक मेटर केरल हाई कोर्ट के सामने आया तो केरल हाई कोर्ट ने देश में सबसे पहले internet के यूज को मूल अधिकार माना और इसको constitution के article 21 के अंतरगत मानने ता दी केरल हाई कोर्ट में जो मामला गया उसमें fact ऐसे थे कि कोलेज के boys hostel में internet के लिए कोई पाबंदी नहीं थी जबकि girls hostel में 6 बजे से 10 बजे तक internet यूज करना मना था तो केरल हाई कोर्ट ने दो बातें कही कि internet यूज करने का अधिकार मूल अधिकार के अंदर गताता है इसलिए internet यूज में किसी प्रकार की पाबंदी नहीं लगाई जा सकती क्योंकि एक ही कोलेज के दो hostel में internet यूज के लिए अलग-अलग नियम होने से समानता का अधिकार भी प्रभावित होता है दूसरी बात ये कि आजकल काफी courses और learning internet के जरिये ही होते हैं ऐसे में internet का यूज सिक्षा के अधिकार में भी समाहित है जिसको हमारे सम्विधान में मूल अधिकार के रूप में मानेता दी गई है दोस्तों सिक्षा के अधिकार को भी सम्विधान में United Nation Human Rights Council की सिफारिस के बाद ही जोड़ा गया था इसके बाद internet यूज के संबन में दूसरा बड़ा केस तब आया जब जम्मू और कस्मीर से आर्टिकल 370 को हटाया गया और फिर सुरक्षा कारणों से वहां पर internet को बंद कर दिया गया जम्मू कश्मीर में उस टाइम करीब 213 दिन का internet शटडाउन हुआ था जिस दोरान सुप्रीम कोर्ट में internet सर्विसे चालू करवाने के लिए petition फाइल की गई उस petition में सरकार का stand ये था कि security concern के लिए internet की पाबंदी जरूरी है तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देश की सुरक्षा और अखंडता के लिए मूल अधिकारों पर पाबंदी लगाई तो जा सकती है लेकिन उसका justification होना बहुत जरूरी है क्योंकि मूल अधिकारों पर पाबंदी एनिस्चित काल के लिए नहीं लगाई जा सकती साथ ही मूल अधिकारों और national security में balance बना रहना जरूरी है इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने internet के use के अधिकार को article 19 के अंतरगत मान्यता दी और internet पर पाबंदी को article 19 का violation भी माना सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जम्मू कश्मीर में 2G services चुत्तों चालू कर दी गई लेकिन 3G और 4G services पर बेहन जारी रहा तो high speed internet services को शुरू करवाने के लिए एक और रिट फाइल की गई जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि internet services को बंद करना नाकेवल right to education का violation है बलकि right to profession और right to health का violation भी है केस में सुप्रीम कोर्ट ने internet use को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देते हुए सरकार को जल्दी बैन हटाने के लिए निर्देश भी दिये तो दोस्तो भले ही हमारी संसद के द्वारा internet use के लिए कोई clear कानून ना बनाया गया हो लेकिन सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने इसको fundamental rights के रूप में मान्यता भी दी है और इसे लागू भी करवाया है तो ये बात तो clear हो गई कि internet का use fundamental right है और सामान्य परिस्तितियों में इस पर रोक नहीं लगाई जा सकती लेकिन ध्यान रहे कि देश की सुरक्षा और अखंडता और शांती व्यवस्था ऐसे मुद्ने हैं जिनके लिए मूल भूत अधिकारों पर भी पाबंदी लगाई जा सकती है इसलिए ये भी नहीं सोचना चाहिए कि internet का use हमारा मूल अधिकार है इसलिए इसको बंद नहीं किया जा सकेगा अगर सरकार को शांती व्यवस्था और सुरक्षा आधिकारणों से जरूरी लगे तो internet के use को रोका भी जा सकता है दोस्तों उमीद है वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी ऐसी ही interesting legal जानकारीों के लिए बने रही है हमारे साथ मिलते हैं अगले वीडियो में